चेप्टर HCF & LCM, Q270, Find the greatest number of 4 digits, which were divided by 4,5,6,7 and 8, leaves 1,2,3,4 and 5 as a remainder. तो इस question में हमें 4 digits के greatest number find करने हैं, और जिससे 4,5,6,7,8 से divide करने से remainder जो है 1,2,3,4 and 5 आना चाहिए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, so first of all we find the difference between divisors and remainder, so we have 4 minus 1,5 minus 2,6 minus 3,7 minus 4,8 minus 5, so is equal to 3,3,3,3,3,3 in each case, we get same difference, 3, so in each case, we get same difference, 3, 7,8 यहां पर 8 जो हो 4 का टेबल से cancel हो जागा तो हम यह पर 4 रिमोप कर देंगे 2 का टेबल से लेते हैं 3, 7 और 4 therefore LCM is equal to 2 into 5 into 3 into 7 into 4 so is equal to 840 और अमें ग्रेटेस्ट 4 डिजित नमबर फाइंड करना है so we know that the greatest 4 डिजित नमबर 4 डिजित नमबर जो होता है 9999 required नमबर फाइंड करने के लिए करेंगे 4 डिजित के ग्रेटेस्ट नमबर को 840 से डिवाइड करेंगे पहले हम वन टाम से लेते हैं तो ये 840 9 5 1 फिर हम 9 को लेते हैं अगें वन टाम से लेते हैं 9 5 7 यह होगे है रिमेंडर तो देर्फोर रिक्वाइड नमबर इस एक्वाल टू इसमें रिमेंडर को माइनस कर देंगे और इच डिफ्रेंट्स जो है वो 3 आ रहा थो है या पही हम 3 भी माइनस करेंगे इसके साथ तो इस एक्वाल टू ट्रिपल नाइन स्वार टाम नाइन माइन दोनों का याट करते हैं तो यह होगे है 762 तो इस एक्वाल टू 9 2 3 7 विच तो इस तर इक्वाल टू ऑंसर